सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 78 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। 3 अक्टूबर 2020 की worksheet है। क्लास सिक्स से एट्थ तक के सभी बच्चों की worksheet है। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। साप्ताहिक गतिविधि में आपको क्या करना है बच्चों? प्रिय छात्र, इस सप्ताह भी हम प्रतिदिन की तरह दो मिनट माइंडफुल करेंगे। ये काम सुबह सुबह करेंगे तो ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे। इसमें क्या करना है बच्चों, आपको दो मिनट के लिए कमर सीधी करके आंखें बंद करके बैठना है और ध्यान लगाना है दो मिनट के लिए, ठीक है। ये एक्टिविटी करनी है आपको। मॉर्निंग के टाइम करेंगे आप तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, और अगर आप जिस टाइम भी करना चाहते हैं आप उस टाइम कर लीजिए तो भी कोई बात नहीं है। ओके बच्चों, फिर उसके बाद worksheet सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। सप्ताह की गतिविधि, उपयोगी वस्तुएं। फर्स्ट देखेंगे, घर में उपलब्ध सभी वस्तुओं की एक सूची बनाइए। ये क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है बच्चों। तो हम आंसर नंबर वन में लिख देंगे घर में उपलब्ध सभी वस्तुओं की सूची। उनमें से काफ़ी सारी वस्तुओं की सूची हमने बना ली है जिसे हम लिख देंगे mobile, television, fridge, cooler, washing machine, sofa, bed, कुर्सी, मेज़, अलमारी, पंखा, बर्तन, कपड़े, किताबें, जूते, चप्पल आदि। ओके स्टूडेंट्स, ये वस्तुओं की सूची हो गई जो हमारे घर में उपलब्ध है वस्तुएं, ठीक है। अब क्या करेंगे, सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें कहा गया है एक और सूची तैयार करें जिसमें ऐसी वस्तुओं का नाम लिखिए जो रोज़ प्रयोग में लाई जाती हैं, ठीक है। अब ऐसी वस्तुओं का नाम जो डेली हम यूज़ में लाते हैं, ठीक है, डेली प्रयोग करते हैं, ऐसी वस्तुओं का नाम लिख देंगे बच्चों हम आंसर नंबर टू में। शीशा, कंघा, चप्पल, कपड़े, बर्तन, बेड, साबुन, तौलिया, शैम्पू, मग्गा, बाल्टी, ब्रश, मोबाइल आदि, क्योंकि इनका यूज़ बच्चों हम डेली करते हैं इन चीज़ों का, ठीक है। तो हम आंसर नंबर टू में ये लिख देंगे। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर थ्री है, क्वेश्चन नंबर थ्री में है ऐसी वस्तुओं की सूची बनाएं जिनको सप्ताह में एक बार प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों आप लिख देंगे इसका आंसर लूडो, Carrom, cycle, bat ball, washing machine आदि, ठीक है। सप्ताह में एक बार ही हमें संडे में टाइम मिलता है खेलने का, तो हम अपने मनपसंद अच्छे अच्छे गेम खेल लेते हैं। फ्री होते हैं हम संडे के दिन, ठीक है, हमें काम भी नहीं होता कुछ, और पढ़ाई भी हम इतनी नहीं करते हैं क्योंकि बाकी दिन तो हम पढ़ाई करते हैं। तो संडे के दिन हमारे खेलने का मस्ती का दिन होता है, कुछ टाइम पढ़ाई के लिए भी निकाल लीजिए। लेकिन उस दिन क्या करते हैं, हमें अगर लूडो पसंद है लूडो खेल ली, कैरम खेल ली, साइकिल चला ली, बॉयज़ हैं तो ठीक है, बैट बॉल खेल लिया। और वॉशिंग मशीन में कपड़े भी बच्चों वीकली मोस्टली सब धोते हैं कि जो सबकी मम्मियाँ होती हैं वो संडे को ही मशीन लगाती हैं, संडे में ही कपड़े धुलते हैं, ठीक है। तो ये कुछ काम थे जो हम सप्ताह में एक बार करते हैं या जिनका प्रयोग हम सप्ताह में एक बार करते हैं, वो हमने यहाँ लिख दिए। अब क्वेश्चन नंबर फोर में बच्चों है यहाँ पर कि एक ऐसी सूची तैयार करें जिनको एक महीने में एक बार प्रयोग किया जाता है, ठीक है। एक ऐसी सूची तैयार करनी है, इसमें वस्तुएं नहीं पूछी बच्चों, तो सूची तैयार करनी है बस हमें ऐसे कामों की जो एक महीने में एक बार किया जाता है। तो देखिए महीने में एक बार क्या करते हैं हम, या तो हम कहीं बाहर रेस्टोरेंट में डिनर या लंच के लिए जाते हैं, ठीक है बच्चों, या आउटिंग के लिए जाते हैं, या फिर हम शॉपिंग करने जाते हैं, ठीक है, आदि। ये कुछ काम ऐसे होते हैं जो हम डेली तो नहीं करते, ना ही सप्ताह में करते हैं, हाँ महीने में हम ये काम कर लेते हैं, ठीक है। महीने में सबके मम्मी पापा उन्हें बाहर या तो लंच या डिनर कराने ले जाते हैं एक दिन, या फिर बाहर आउटिंग के लिए ले जाते हैं या शॉपिंग करने ले जाते हैं। तो हम इसका आंसर ये लिख देंगे। ओके स्टूडेंट्स, अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ऐसी वस्तुओं की सूची बनाएं जिनका प्रयोग लगभग एक साल में होता है, ठीक है बच्चों। तो ऐसी वस्तुओं की सूची बनानी है, जैसे हम जो त्यौहार मनाते हैं बच्चों उसमें हम कुछ चीज़ों का यूज़ करते हैं, वो साल में एक ही बार आता है त्यौहार, तो हम कुछ ऐसी चीज़ें लिख देंगे जैसे दिए होते हैं दिवाली पर जलाए जाते हैं, वो हम सप्ताह में एक ही बार यूज़ करते हैं। जैसे फुलझड़ी हो गई, बस दिवाली पर ही हम फुलझड़ी जलाते हैं ज़्यादातर, ठीक है। ये पटाखे हो गए, बम हो गए, या फिर होली के रंग हो गए, उनका भी साल में एक ही बार प्रयोग किया जाता है। या रक्षाबंधन पे जो राखी बांधी जाती है उनका भी एक ही बार प्रयोग किया जाता है, ठीक है, आदि। बस इतना लिख देंगे, हमारा आंसर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए बच्चों। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ऐसी वस्तुओं की सूची बनाएं जिनका प्रयोग नहीं होता है, ठीक है, जिनका प्रयोग होता ही नहीं है, बस हमारे घरों में रखी रहती हैं लेकिन उनका प्रयोग नहीं होता, ठीक है। तो पुराने कपड़े या फिर पुराने कपड़े हों, या फिर कुछ ऐसे कपड़े हों जो हम खरीद लाए हों, हमें पसंद नहीं आए हों, ठीक है बच्चों, वो, या फिर पुरानी किताबें जो हमारे घर में बहुत टाइम से रखी हैं, हमने ख़रीद तो ली लेकिन वो हमें पढ़नी नहीं है। जैसे कुछ हमें नॉवेल्स ख़रीद लिए हमने और हम हमें वो पढ़ने नहीं है या टाइम नहीं मिला हुआ, या हमें फिर वो पसंद ही नहीं है, हमें मन ही नहीं है उन्हें पढ़ने का, या कुछ किताबें हम ऐसी ख़रीद लेते हैं जैसे बसों में मिलती हैं, है ना, तो वो हमारे घर में रखी रहती हैं, पुरानी हो जाती हैं रखे रखे, और फिर वो रखी रहती हैं, ऐसी यूज़ में नहीं आती। या फिर हमारे घर में तांबे या चांदी के बर्तन रखे होते हैं बच्चों, बकस में मम्मियाँ रखती हैं बर्तन चांदी के या तांबे के बर्तन रखे होते हैं, सभी की मदर्स के पास रखे होते हैं इस टाइप के बर्तन, ठीक है। तो वो बर्तन कभी यूज़ नहीं होते, वो रखे ही रहते हैं, उन्हें हम डेली में भी यूज़ नहीं करते हैं, वैसे भी यूज़ नहीं करते हैं कभी, बस वो रखे ही रहते हैं। और पुराने सिक्के हो गए, उनका भी कोई यूज़ नहीं होता। कभी हमारी दादी नानी के टाइम के सिक्के जो हमने कभी यूज़ ही नहीं करे, बस वो हमारे पास रखे हुए हैं ऐसे ही, लेकिन हमने रखे हुए हैं क्योंकि रखे होते हैं सभी के घरों में। कुछ सिक्के पुरानी करेंसी रखी होती है, या फिर पुराने आभूषण जो पुश्तैनी होते हैं बच्चों, दादी नानी के बहुत पुराने टाइम के, जो कि एक दूसरी पीढ़ी के पास जाते रहते हैं, ठीक है। जैसे हमारी दादी ने हमारी मम्मी को दे दिए, ठीक है, और हमारी दादी को भी उनकी सास ने दिए थे, ठीक है। ऐसे होता है बच्चों। तो वो पुराने आभूषण आउट ऑफ फैशन होते हैं, पहने तो जाते नहीं हैं, ना ही उनका कोई प्रयोग होता, लेकिन वो घर में रखे रहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जिनका प्रयोग नहीं होता घरों में। अच्छा, यदि हम लास्ट क्वेश्चन है बच्चों सेवन नंबर का, यदि हम ना होने वाली, प्रयोग ना होने वाली वस्तुओं को ना खरीदें तो इसका क्या प्रभाव होगा स्वयं पर, समाज पर, पर्यावरण पर? तो इसका आंसर हम लिख देंगे बच्चों आंसर नंबर सेवन में, यदि हम ना प्रयोग, यदि हम प्रयोग ना होने वाली वस्तुओं को ना खरीदें तो इससे बचत ही होगी हमारी, ठीक है, हमारे पैसे बच जाएंगे। उससे हम क्या कर सकते हैं, प्रयोग में लाई जाने वाली चीज़ों को खरीद सकते हैं, या जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत है उन्हें खरीद सकते हैं, या फिर ये भी कर सकते हैं बच्चों हम कि किसी ज़रूरतमंद को वो पैसे दे सकते हैं ताकि वो उन चीज़ों को खरीद सक लें सकें जिनकी उन्हें बहुत आवश्यकता है, क्योंकि हमें ऐसे लोगों की भी मदद करनी चाहिए, ठीक है। हम ऐसी चीज़ें क्यों खरीदें जो हमारे प्रयोग में ही नहीं आनी, इसकी जगह हम ये कर सकते हैं कि हम उस पैसे को, ठीक है, किसी ऐसे व्यक्ति को दे दें या उन चीज़ों को ही ऐसे व्यक्ति को दे दें जो उनका यूज़ कर लें, ठीक है। ना खरीदने पर क्या होगा, जब कोई भी ऐसी वस्तुएं नहीं खरीदेगा जो मोस्टली यूज़ में आती नहीं है, तो समाज में ऐसी वस्तुओं का उत्पादन बंद हो जाएगा। और पर्यावरण के लिए भी अच्छा है, क्योंकि बहुत सी वस्तुएं बनने में ऐसे रसायनों का प्रयोग होता है जो पर्यावरण के लिए हानिकारक है, तो पर्यावरण को भी इससे लाभ होगा।
ओके स्टूडेंट, तो हम अपना ये आंसर लिख देंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.